नमस्कार दोस्तों, welcome back to child care with Ayurveda. दोस्तों, आजकल बच्चों में कंजक्टिवाइटिस बहुत तेजी से बढ़ रहा है, जिसे हम आई फ्लू भी कहते हैं। इसमें बच्चे की आंखें लाल हो जाती हैं, आंखों में सूजन आ जाती है, कभी-कभी आंखों में दर्द भी होता है और इस कंडीशन में बच्चे को बुखार हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, दोनों तरीके हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो कंजक्टिवाइटिस है या जिसे हम आई फ्लू कहते हैं, यदि घर में किसी एक को भी यह समस्या है तो यह सबको यह प्रॉब्लम हो जाती है। तो यदि हमें इसको कम्युनिटी स्प्रेड होने से बचाना है तो आपके बच्चे को यदि ऐसा लग रहा है कि बच्चे की आंखें लाल हो रही हैं तो आप उसको स्कूल जाना भेजना बंद कर दें, क्योंकि यदि आप बच्चे को स्कूल भेजेंगे तो हो सकता है दूसरे बच्चे को भी यह तेज़ी से फैलेगा। तो बच्चे को इसमें आप घर पर ही रखें, बच्चे को आराम करने दें। अब इसमें आपको क्या उपचार करना है, प्राथमिक चिकित्सा करनी है, वो आप इसके बारे में अपन बात करते हैं। तो दोस्तों, ये जो आई फ्लू होता है ये एक वायरल इन्फेक्शन होता है जो अपने आप तीन दिन, पाँच दिन, मैक्सिमम से मैक्सिमम सात दिन अपने आप ठीक हो जाता है। क्योंकि वायरल इन्फेक्शन है इसलिए ये चार पाँच दिन का टाइम लेता ही लेता है और अपने आप धीरे धीरे रिकवर करता है। फिर भी इसमें हमें क्या केयर करनी चाहिए बच्चों की, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों, जब भी बच्चे को आई फ्लू होता है तो आप हमेशा ध्यान रखें कि बच्चे आंखों को ऐसे रब करने लगते हैं, तो उसमें हमको आंखों को रब करने से बच्चों को रोकना है। अच्छे से बच्चों की हैंड वॉश करते रहना है, बच्चों को अच्छे से हाथ धुलाते रहें। और तीसरी चीज़ जो ध्यान रखनी है कि इसमें आपको एक कॉटन का साफ कपड़ा लेना है धुला हुआ, गुनगुना पानी कर लीजिए और उस गुनगुने पानी में उसको डिप करके उसको अच्छे से निचोड़ कर और हल्के हल्के हाथों से आप आंखों को क्लीन करिए। दोनों आंखों को क्लीन करना है आपको। उससे क्या होता है कि जो कई बार ऐसा होता है कि जो क्रिस्ट बन जाते हैं, जिसके कारण बच्चे बोलते हैं कि कंकड़ जैसा चुभ रहा है, तो वो चुभना बंद हो जाता है बच्चों को और आई क्लीन हो जाती है। तो जिससे जो कीचड़ वगैरह भी जमा रहता है या जो क्रिस्ट होते हैं वो सब निकल जाते हैं, तो बच्चों को बहुत अच्छा आराम मिलता है। माइल्ड हॉट फोमेंटेशन इसको हम बोलते हैं, जिसको करने से बच्चों को काफ़ी राहत मिलती है। इसके अलावा दोस्तों, इसमें आपको विशेष ध्यान ये रखना है कि बच्चे को, अगर बच्चा चश्मा पहन सकता है तो बच्चे को भी चश्मा पहना कर रखें, काला चश्मा पहना कर रखें। बच्चा जहाँ सो रहा है तो उसकी टॉवेल, उसकी तौलिया, उसका जो पिलो कवर है वो भी आप अच्छे से डिटोल में धोएं ताकि दूसरे लोग उससे बचे रहें। अब दोस्तों, देखा जाए तो यह एक वायरल इन्फेक्शन है, इसलिए इसमें कोई औषधि की ज़रूरत तो नहीं है, अपने आप ये चार दिन पाँच दिन में ठीक हो जाता है। लेकिन फिर भी यदि हम चाहें तो इसमें आयुर्वेद के अनुसार इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हम बच्चों के लिए गिलोय का सेवन करा सकते हैं। आप नॉर्मल जो आई ड्रॉप आते हैं आयुर्वेद के वो आप यूज़ कर सकते हैं, हर्बल आई ड्रॉप यूज़ कर सकते हैं। तो उनको डालने से बच्चे को आराम भी मिलता है, आंखों में ठंडक भी होती है और इससे बच्चों को काफ़ी राहत मिलती है। तो दोस्तों, इतना सा आप करें, बच्चों को घर पर ही रखें और उसको आराम करने दें, अपने आप ये समस्याएं ठीक हो जाएगी। जय आयुर्वेद।